रेल्वे में 293,943 पोस्ट, सिविल डिफेंस में 2,64,706 पोस्ट, होम अफेर्स में 1,43,536 पोस्ट, डाक विभाग में 90,000 पोस्ट, रेवेन्यू में 80,000 से ज़्यादा पोस्ट, इंडियन आउडिट एंड अकाउंस डिपार्टमेंट में 25,934 पोस्ट. ये है देश में खाली, रिक्त नौकरियों के स्थिति, ये आकड़े हमारे नहीं हैं, ये आकड़े सरकार के हैं. जी हाँ, आज, यानि 3 फरवरी 2023 को संसद में सुशील कुमार मोदी के सवाल के जवाब में, जितेंद्र सिंग ने जवाब देते हुए भारत सरकार के पास खाली पदों का ब्यौरा दिया. उन्होंने बताया है कि देश में लगभग लगभग इस समय 9,90,000 पोस्ट खाली हैं. ये आकड़ा कल तक का नहीं है, परसों तक का नहीं है. ये आकड़ा है 1 मार्च 2021 तक का, अभी से लमसम 11 महीने पहले का. देश में इतनी नौकरियां अभी केंद्र सरकार के पास बची हुई हैं, इसको इस तरह से भी पढ़ा जा सकता है. मैं सिध्धान आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि राजसभा में इस पूरे मुद्देक वले के सवाल जवाब क्या हुए. सुशील कुमार मोदी ने पूछा कि क्या देश के प्रधान मंतरी हमें बताएंगे कि 10 लाख लोगों को हर साल नौकरी देने के वादे का जो टारगेट था, डिपार्टमेंट वाइस टारगेट था, उसकी क्या इस्थिती है? ये भी पूछा कि सरकार में इस समेस्थ वेकेंसी का क्या स्थिती है? डिपार्टमेंट वार बताईए. ये भी पूछा कि SC, ST, OBC, Economic Backward Class और Economic Weaker Sections को लेकर के टेगरी वाइस वेकेंसी की क्या स्थिती है? ये भी बताईए. नमबर अफ जाब्स टारगेट तू प्रोवाइड तू पर्वाइड तू परसंस बिलॉंग एक तू दू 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 बताईए. दू दू लाख नौकरियों में से जितने लोगों को नौकरी दी गई है? उसका नमबर भी बताईए. और ये भी बताईए कि नेशनल रिक्रूट्मेंट एजनसी जो है, वो कब तक क्रियानवन की स्थिती में आएगी? कब तक ऑपरिशनल हो जाएगी? इसमें और NRA ने एक डीटेल स्टडी की है, रिक्रूट्मेंट सिस्टम की केंद्र के साथ और राजियों के साथ ताकि नौकरी देने की एक बहतर प्रेक्टिस की जा सके. आगे वो बताते हैं कि रोजगार मेला जो है, वो इवेंट और्गनाइज किये जाएंगे और और्गनाइज किये जा रहे हैं देश भर में ताकि केंद्री मंत्रालेओं, विभागों और पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग्स में और स्वायत बॉडीज और पॉब्लिक सेक्टर बैंक्स में रिक्तियों को भरा जा सके उन्होंने ये भी बताया कि हम ब्यारा दे दे रहे हैं किस डिपार्टमेंट में कितनी नौकरी खाली है ये भी बताया कि category wise detail जो है vacancies की वो respective ministries department और उनके संभागों द्वारा manage की जाती है और रोजगार मेला जो है वो उसके लिए और वो याशा कर रहे हैं कि रोजगार मेला वो continue करेगा आगे बढ़ता रहेगा एक catalyst की तरह कि ताकि नौकरियां दी जाएं और self-employment generation स्वरोजगार सरकार के मुद्दों में कई लंबे-लंबे समवादों में ये बात आती रहती है सवरोजगार सवरोजगार और provide gainful service opportunities to the 10 lakh youth over a period of one year और सो ये भी रोजगार मेले के माध्यम से achieve गिया जाएगा साथ ही उन्होंने 1 मार्च 2021 कागज सामने है राजसभा की website से लिया गया है 1 मार्च 2021 तक में कितनी कितनी नौकरियान बची हैं देश में आज से लगभग 11 महीने पहले ये city थी मैं लबबोलू आप आपको बता देता हूं बाकी सारी जानकारी स्क्रीन पे चल रही इस लिस्ट में आप देख सकते हैं Agriculture Research and Education में 13 पोस्ट Animal Husbandry में अतलग बग 1842 पोस्ट Atomic Energy जैसे डिपाइटमेंट में 9,460 पोस्ट खाली है आप अगर देखें Culture में संस्कृति के शेतर में 3,888 नौकरियां खाली हैं Civil Defense में जैसे हमने आपको बताया 2,44,706 पोस्ट खाली हैं साथ ही Earth Sciences में 3,000 से ज़्यादा पोस्ट खाली हैं Environment, Forest and Climate Change में 2300 पोस्ट खाली हैं Health and Family Fair में 1700 से ज़्यादा पद रिक्त हैं अभी भी GRIH मंत्राले में 143,000 पोस्ट खाली हैं Indian Audit and Accounts Department में 25,000 से ज़्यादा पोस्ट खाली हैं साथ ही Information and Broadcasting में 2,000 Electronics and IT में 1500 से ज़्यादा पोस्ट खाली हैं Mines में Mines Industry में 7,000 पोस्ट Labor and Employment में ही लगभग 2400 पोस्ट खाली हैं आगे बढ़ें तो Personal and Public Gravances and Pensions 2535 पोस्ट जो मंत्री जी बयान दे रहे थे उनके Department में ही साल भर पहले लगभग 2500 पोस्ट खाली थी डाक विभाग में हमने जैसे आपको बताया 90,000 पोस्ट खाली हैं Revenue में 80,000 Railways में लगभग लगभग 3,00,000 To be very precise 2,93,943 पोस्ट खाली हैं Water Resources में River Development में Ganga Rejuvenation में 6860 पोस्ट खाली हैं Space में 2100 पोस्ट खाली हैं Science and Technology में 8500 पोस्ट खाली हैं House and Urban Affairs में 2751 पोस्ट खाली हैं ये है देश में खाली नौकरियों के स्थिती जो केंद्र सरकार के विभिन विभिन अमंत्रालेओं विभिन विभिन विभागों और उनके संभागों में हैं ये स्थिती और बड़ी हो सकती है अगर आप राजियों तक जाएं ये स्थिती और बड़ी हो स्थिती है जब आप केंद्र शाषित प्रदेशों में जाएं ये स्थिती और भी ज्यादा भयावा हो जाती है जब आप निगमों, पंचायतों और सिविल बॉडीज का रुख करते हैं कितनी नौकरियां है देशों इन नौकरियों का एक ब्यारा होना चाहिए सरकारों की एक जवाब देही होना चाहिए स्वरोजगार खुद का रोजगार खुद का काम सबके साथ साथ सरकार कितनी नौकरियां दे रही है इसकी भी शिनाक्त परताल और जवाब दे ही तै होनी चाहिए आप देलन डॉब दिख रहे दे बहुत बाशूरी